हेलो गाइस, मैं ईशान हुसैन और आप देख रहे हैं MEDISHAN Medicos। आज मैं बात करने जा रहा हूं cluster headache के बारे में। ये लोगों में क्यों हो जाता है, क्या कारण होते हैं इसके, क्या लक्षण होते हैं और इसका क्या इलाज करना चाहिए, ये सब मैं बताऊंगा अपनी इस वीडियो में। तो मेरी वीडियो को पूरा देखें, अगर चैनल पर नए हैं तो इसे Subscribe जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं cluster headache होता क्या है। ये एक तरह का सरदर्द होता है जो आंखों के आसपास महसूस होता है। cluster headache ज़्यादा ही दर्दनाक होता है। जब ये कंडीशन किसी व्यक्ति को हो जाती है तब उसको काफ़ी सारी प्रॉब्लम होती है। उसकी आंखों के आसपास चुभन सी महसूस होती है, सर भारी भारी सा लगता है और इस तरह का सरदर्द दिन में कई बार हो सकता है। cluster headache एक असामान्य दर्द होता है जो दौरे की तरह दिन में कई बार आता है। बहुत से लोग होते हैं migraine में और cluster headache में डिफरेंस नहीं कर पाते हैं, क्योंकि migraine और cluster headache के जो symptom होते हैं लगभग एक जैसे ही होते हैं, लेकिन इनको पहचानना बहुत ही ज़रूरी होता है, तभी इसका ट्रीटमेंट अच्छे से किया जाता है। जो migraine headache होता है उसमें सरदर्द बराबर होता रहता है और ये तेजी के साथ बढ़ता है और इसके साथ ही नौजिया एंड वोमिटिंग भी होती है, यानी कि मितली लग सकती है और उल्टियां भी होती हैं। लेकिन जो cluster headache होता है ये रुक रुक कर होता है। कभी लगता है कि पेशेंट को सरदर्द बंद हो गया है, लेकिन थोड़े देर बाद फिर इसका दर्द स्टार्ट हो जाता है। आंखों के आसपास दर्द होता है, चुभन महसूस होती है और दिन में एक दो या फिर कई बार ये सर दर्द हो सकता है। तो अब जान लेते हैं इसके causes के बारे में, क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से लोगों में cluster headache हो जाता है। cluster headache एक न्यूरोवैस्कुलर प्रॉब्लम है, यानी कि नसों और ब्लड वेसल से संबंधित सिरदर्द है। जब किसी व्यक्ति को cluster headache का attack आता है तो ब्रेन के hypothalamus में होने वाली गतिविधियां बढ़ जाती हैं। hypothalamus ब्रेन का वो पार्ट है जो बॉडी के टेम्परेचर और भूख प्यास लगने जैसी इच्छाओं को कंट्रोल करता है। और इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि स्मोकिंग या फिर अल्कोहलिक कंडीशन होना। जो लोग धूम्रपान करते हैं या फिर अल्कोहल लेते हैं यानी कि ड्रिंक करते हैं, तो ऐसे लोगों को cluster headache होने की संभावना ज़्यादा होती है। जो लोग बहुत ज़्यादा चमकीली रोशनी में जाते हैं यानी कि ब्राइट लाइट में ज़्यादा रहते हैं, डायरेक्ट सनलाइट में रहते हैं, तो ऐसे लोगों को भी cluster headache होने की संभावना ज़्यादा होती है। जो लोग ज़्यादा गर्मी में भी फिजिकल वर्क करते रहते हैं या फिर सूरज की तेज़ रोशनी में भी धूप में काम करते रहते हैं, तो ऐसे लोगों को भी cluster headache होने की संभावना ज़्यादा होती है। जो लोग ज़्यादा गर्म पानी से नहाते हैं तो ऐसे लोगों के बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से भी उनको ये सरदर्द हो सकता है। कुछ दवाओं के साइड इफेक्ट की वजह से भी लोगों में cluster headache हो सकता है। जब शरीर में तनाव, नींद और सोने जगने की साइकिल को कंट्रोल करने वाले दो हार्मोन कॉर्टिसोल और मेलाटोनिन का लेवल बॉडी में ज़्यादा बढ़ जाता है, तो ऐसी कंडीशन में भी लोगों में cluster headache देखा जाता है। जान लेते हैं इसके symptoms के बारे में। अगर किसी व्यक्ति को cluster headache की प्रॉब्लम है तो उसको क्या-क्या लक्षण दिख सकते हैं, जिन्हें देखकर आप पहचान सकते हैं कि किसी व्यक्ति को ये प्रॉब्लम हो गई है। cluster headache migraine की तुलना में ज़्यादा होता है।
ये पुरुषों में ज़्यादा कॉमन होता है जिनकी एज 30 साल से लेकर 40 साल तक की होती है। आंखों के आसपास दर्द और चुभन महसूस होती है, माथे और चेहरे से पसीना निकलता है और नाक का बंद होना भी इसका एक लक्षण होता है। आंखों में दर्द होता है, आंखें लाल हो जाती हैं और आंखों से आंसू भी बहते हैं। पलकों में सूजन आ सकती है, तेज रोशनी से परेशानी हो सकती है और इसके साथ ही चिंता, बेचैनी और घबराहट जैसी कंडीशन हो सकती है। तो ये कुछ इसके लक्षण होते हैं जिन्हें देखकर आप पहचान सकते हैं कि किसी व्यक्ति को cluster headache की प्रॉब्लम हुई है। तो अब जान लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। अगर किसी व्यक्ति को ये प्रॉब्लम है तो उसको क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए। सबसे पहली बात, lifestyle में चेंजेस करने चाहिए, यानी कि अगर स्मोकिंग करता है तो स्मोकिंग को तुरंत बंद कर देना चाहिए। अगर अल्कोहल लेता है, ड्रिंक करता है, तब भी उसको इसको तुरंत बंद कर देना चाहिए। ज़्यादा गर्मी होने पर फिजिकल वर्क नहीं करना चाहिए। अगर तेज़ रोशनी में प्रॉब्लम होती है, तेज़ धूप में प्रॉब्लम होती है, तब उसको इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। किसी भी तरह की दवाइयाँ खाने से पहले आपको अपने डॉक्टर को ये प्रॉब्लम बतानी चाहिए कि आपको इस तरह का सरदर्द होने लगता है, तो डॉक्टर आपको उसी के अकॉर्डिंग मेडिसिन्स देंगे। और इसके साथ ही पेशेंट को डॉक्टर के द्वारा कुछ मेडिसिन्स भी दी जाती हैं। स्टेरॉयड मेडिसिन्स दी जाती हैं जो सूजन को कम करती हैं, एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं, पेन किलर्स दिए जाते हैं। अगर नींद नहीं आ रही है तो ट्रैंकुलाइजर्स दिए जाते हैं। पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग ही डॉक्टर के द्वारा इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। अगर आप cluster headache के ट्रीटमेंट के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तब आप कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि अगर मैं अपने इस वीडियो में कंप्लीट ट्रीटमेंट बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं cluster headache का ट्रीटमेंट बताऊंगा। अगर चैनल को Subscribe नहीं किया तो इसको Subscribe जरूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, जिससे कि इसका नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिलेगा।